हेलो दोस्तों, Dekho Sikho with VK Singh में आप सभी लोगों का स्वागत है। बहुत सारे बच्चे रिक्वेस्ट कर रहे थे, सर दौड़ के लिए कुछ बताइए, कुछ वीडियोस बनाइए। तो उसके लिए मैं बता दूं, देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो पुलिस कांस्टेबल में जो लोग भर्ती होना चाहते हैं, किसी भी स्टेट का हो और या एसआई हो या जो भी हो जिसमें आपका दौड़ 5 किमी लगभग में रहता है, या रेलवे ग्रुप डी में आपका जो 1 किलोमीटर दौड़ लगाना है 4 मिनट कुछ सेकंड के अंदर, तो ऐसे जो भी दौड़ है उससे पहले मैं बता दूं, जिनका मान लीजिए शरीर जो फिजिकल है वो सही नहीं है, मान लीजिए पेट निकल गया है या बैठ पढ़ते पढ़ते शरीर खराब हो गया है या आप थोड़ा ही दौड़ते हैं तो आप थक जाते हैं, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो होगा। रनिंग के बारे में कुछ भी बताने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि देखिए, जैसे छड़ जो होता है, जो लोहे की छड़ होती है, उसको लोहार क्या करता है, पहले गर्म करता है, फिर थोड़ा पीटता है टेढ़ा करने के लिए, फिर गर्म करता है, फिर पीटता है, फिर गर्म करता है, फिर पीटता है, फिर उसके बाद वो टेढ़ा हो पाता है, या जो भी उसकी आकार उसको देना है उसके लिए फिर गर्म कर करके पीटता है, तब उसका आकार उसको मिल पाता है। तो रनिंग में भी ठीक ऐसा ही है, अगर आप एकदम से दौड़ना शुरू करेंगे, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग को ब्लड आने लगता है, तो ये सब चीज़ें जब आपका शरीर ही तैयार नहीं है उससे आप ज़बरदस्ती करेंगे तो ये बहुत ही गलत होगा। और जैसे छड़ टूट जाता है वैसे ही बहुत सारे लोगों को ब्लड आने लगता है, बीपी हाई हो जाता है, हार्ट अटैक तक आ जाता है। तो आपको क्या करना है, पहले शरीर को तैयार करना है। पूरी मैं स्ट्रेटेजी आपको बताऊंगा, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। एक और इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, गर्मी में गर्म करने वाली चीज़ें ना खाइए, जैसे मसाला ज़्यादा हो गया, मिर्चा ज़्यादा हो गया, या अंडा हो गया, ज़्यादा अंडा खा लिए, या जो भी चीज़ें हैं जिससे बहुत ही हीट पैदा होती है शरीर में, तो वो सब चीज़ें ना खाइए। क्योंकि जानते हैं जब आप दौड़ेंगे तो बहुत ही जल्दी, बहुत ही ज़्यादा स्वेट होता है, बहुत ही ज़्यादा आपको गर्मी महसूस होगी, बहुत ही जल्दी आप थक जाएंगे, ठीक है। तो जहाँ आप 3 किलोमीटर में थकने वाले हैं वहाँ आप 2 किलोमीटर में थक जाएंगे, तो इसका ये प्रभाव पड़ता है। आप खा के जो बहुत सारे लोग देखना चाहते हो तो देख लीजिएगा, जो भी मिर्चा वाली चीज़ें जब आप खाएंगे तो बहुत ही गर्मी होती है, दौड़ नहीं पाएंगे आप, ठीक है।
देखिए मैं पूरा एकदम प्लान बताऊंगा, जैसे मैंने किया है वही मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मैंने 25 से 30 दिन लगते हैं आप एकदम दौड़ने लगेंगे। अगर आप फिजिकल फिट हैं, अच्छे से हैं, शरीर आपकी कुछ अच्छी है, तो आप आराम से 25 से 30 दिनों में, जिसके पास हिम्मत है वो कैसा भी शरीर वाला हो वो कर लेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ, सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई भी आपका गाँव हो, शहर हो या जो भी जगह हो, आप अपने घर से या रोड से जहाँ से आप निकलते हो दौड़ने, वहाँ से कोई 5 किलोमीटर का जगह चुन लीजिए कि यहाँ तक हम मेरे को जाना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले सावधानी आपको यहाँ पे क्या बरतनी है कि जो लोग पहले दूसरे दिन या कभी नहीं दौड़े हैं, कभी 50 मीटर या 100 मीटर में ही थक जाते हैं, तो उनको क्या करना है, एकदम से 5 किलोमीटर नहीं दौड़ना है।
सबसे पहले आपको क्या करना है, बहुत सारे लोग का पेट वोट बाहर हो गया होगा, मान लीजिए ग्रुप डी वाले जो तैयारी कर रहे हैं या जो भी लोग हों, अपने फिजिकल के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको करना पड़ेगा कि आप 50 या 100 मीटर 5 किलोमीटर आपने एक जगह तय कर लिया कि 5 किलोमीटर यहाँ से मेरा कोई मंदिर है या फाटक है या कोई गंगा जी का पुल है या जो भी पेड़ हो सकता है, 5 किलोमीटर आपके घर से जो भी हो उसको आप देख लीजिए कि हाँ वहाँ तक मुझे जाना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, पहला दिन से लेके 5 दिन तक आपको ऐसे करना है कि जितना आपसे दौड़ जाता हो, 5 मिनट दौड़ जाता हो, 1 मिनट हो सकता है दौड़ जाता हो। देखिए रोटी मान लीजिए 5-6 रोटियां हैं, तो 5-6 रोटी अगर एक साथ अगर आप खाएंगे, मान लीजिए जो खा रहा है जिसकी आदत है वो तो खा लेगा, लेकिन जो लोग पहली बार खाएंगे तो गले में अटक जाएगा या जो या जो भी इसका जो आपको हर्जाना भरना पड़ सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपने फिजिकल के हिसाब से करना है। 5 दिन आपको क्या करना है, आप जितने में थक जाते हो, 200 मीटर में थक सकते हैं, 50 मीटर में भी बहुत सारे लोग थक सकते हैं। ऐसे ही आपको रुक रुक के दौड़ना है, मतलब कि आपको 100-100 मीटर की शॉट लगानी है, 100 मीटर या 200 मीटर या 500 मीटर जितना आप दौड़ सकें, या 85 मीटर आप दौड़ सकें। आपको जो 5 किलोमीटर का दौड़ है उसमें आपको क्या करना है, तब तक दौड़िए जब तक आप थक नहीं जाते हैं, ठीक है। अब ये नहीं कि 1 किलोमीटर या 4 किलोमीटर खत्म होगा तभी मैं रुकूंगा, जब आपका शरीर थकने लगे आप रुक जाइए, ठीक है। फिर आप पैदल चलिए, 200 मीटर, 300 मीटर, 500 मीटर आराम से चलिए। पहला दूसरे दिन आपको क्या करना है कि 3 या 4 शॉट लगाना है, यानी कि 50 मीटर या 100 मीटर का जो भी आपको 500 मीटर मान लीजिए 100-100 मीटर के 3 सेट या 4 सेट लगाएंगे तो 400-500 मीटर आपके हो जाएंगे। इतना आपको कुछ देर दौड़ना है, कुछ देर पैदल चलना है, यानी 5 किलोमीटर आपको चलना है आराम से, ठीक है। पहले दिन ऐसा ना हो कि दूसरे दिन आप जा ही ना पाए, ठीक है। ऐसा होगा बहुत दिन, ठीक है, जाने का मन नहीं करेगा। लेकिन एक चीज़ आप याद रखिएगा मेरी बात कि जिस दिन आप नहीं दौड़ेंगे वही आपकी सबसे बड़ी हार होगी। आप थक जाते हैं, आप नहीं दौड़ पाते हैं, ये आपकी हार नहीं है। आपकी हार ये है कि आप घर से निकले ही नहीं, आज शरीर दर्द कर रहा है, आज जाने का मन नहीं है, ये सब बहानेबाजी करेंगे तो जो 25 दिन 30 दिन का जो चार्ट है जिसमें आप निकालने वाले हैं दौड़, 5 किमी जो आप दौड़ने वाले हैं, 4.8 तक जो जाने वाले हैं, 4.4 किमी तक जो जाने वाले हैं, वो नहीं जा पाएंगे। तो 5 जो दिन आपको क्या करना है, जैसे मैंने आपको बताया, 50 मीटर दौड़ जाए, 100 मीटर दौड़ जाए, जैसे जैसे दौड़ जाए आप, 5 किलोमीटर आपको कैसे भी पूरा करना है। और दौड़ के ही जरूरी नहीं है, 4 बार आप दौड़िए, रुक जाइए, फिर 2 बार पैदल चलिए, फिर मान लीजिए 4 बार पैदल चलिए, 2 बार दौड़ जाइए, मतलब ऐसे करके आपको 5 किलोमीटर जाना ही है और आना पैदल है, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता दूं, जो भी लोग रनिंग करते हैं उनको साइकिल, बाइक ये सब चीज़ें छोड़ दीजिए, कुछ दिनों के लिए छोड़ दीजिए। फिर जब आप भर्ती हो जाएंगे उसके बाद आप जिससे मन उससे चलिए, कार से चलिए, ठीक है। तो 5 दिन आपका जो हो गया ऐसे आप पूरा करेंगे, ठीक है। अब छठवें दिन से आपको क्या करना है, आपका कुछ वेट लॉस हो गया होगा अब आपको क्या करना है, छठवें दिन से अब आपको टिकना है। टिकना है मतलब धीरे दौड़ना है और आप कितने देर तक, कितने दूर तक जा सकते हैं उसको देखना है आपको। आराम से अधिक से अधिक दौड़ने की कोशिश कीजिए। जब हम 100 मीटर या 50 मीटर तेज दौड़ते थे, अब वो आपको नहीं करना है, आपको टिकना है, धीरे ही दौड़ना है, लेकिन दूर तक जाना है, ठीक है। अब इसमें आपको 5 किलोमीटर पूरा करना है, 4 बार में पूरा हो सकता है, 3 बार में हो सकता है, या 9 बार में, 10 बार में पूरा हो सकता है, ठीक है। तो जैसे भी आपको पूरा हो, 400 मीटर दौड़ जाए, 200 मीटर दौड़ जाए, धीरे धीरे दौड़ना है और दूर तक आपको जाना है, ठीक है। अब आपको 5 किलोमीटर दूर दूरी तय करने में 10 बार लग सकता है। 10 बार मतलब कि पैदल चलेंगे कुछ दूर, मान लीजिए जब थक जाएंगे तब की मैं बात कर रहा हूँ, धीरे धीरे दौड़ेंगे। ऐसे ही करते करते आपको लगभग आपको 10 दिन ऐसे ही बिताने हैं, ठीक है। और रोज आपको जाना है, एक चीज़ आप फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ, रोज आपको जाना है, उसी दिन आपकी हार होगी जिस दिन आप नहीं जाएंगे, ठीक है। तो रोज आपको जाना है, कोशिश करिए कि रोज आपको सुबह में दौड़ते हैं या शाम में दौड़ते हैं, सुबह में ही कोशिश कीजिएगा। सुबह में जब आप दौड़ते हैं तो क्या करना है, आपको रोज जाना है, ठीक है, डेली रहना है, कंटिन्यू रहना है। देखिए 5 दिन आपने शॉर्ट लगाया, मतलब जोर जोर से दौड़ा और रुक रुक के दौड़ा, ठीक है। फिर आपने 10 दिन जो है वो धीरे धीरे दौड़ा, बहुत ही स्लो स्लो, और 5 किलोमीटर पूरा किया। जानते हैं 5 किलोमीटर पूरा नहीं होगा, लेकिन मान लीजिए 1 किलोमीटर दौड़ लिए या आधे किलोमीटर दौड़ लिए, धीरे धीरे दौड़ के, ऐसे ही करके आपको 5 किलोमीटर पूरा करना है। और रुक भी जाइएगा, पैदल कुछ देर चलिएगा। मान लीजिए 3 किलोमीटर उसमें दौड़ा, 2 किलोमीटर पैदल चला, या 2 किलोमीटर दौड़ा, 3 किलोमीटर पैदल चला, ऐसे करके 10 दिन आप बिता दीजिए। फिर उसके बाद आप क्या कीजिए, नया प्लान बनाइए। अब आपको क्या करना है, बहुत ही स्लो दौड़ना है और कैसे भी आपको 3 किलोमीटर या 2.5 किलोमीटर सोचिए कि रुक रुक के या स्लो स्लो एकदम धीरे धीरे स्पीड में आप जाके उसको पूरा करें। 3 किलोमीटर टारगेट करिए पहले, फिर उसके बाद जब 5 दिन इसी तरह करिए, 3 किलोमीटर या 2.5 किलोमीटर टारगेट कीजिए। फिर उसके बाद क्या करना है आपको, अब आपको क्या करना है, 5 दिन आपके और बचते हैं, अब आपको एकदम स्लो स्लो दौड़ना है, चाहे आपको 30 मिनट लगता हो या 35 मिनट लगता हो, लेकिन स्लो स्लो 4.8 या आप कम से कम 5 किलोमीटर की दूरी तय कीजिएगा। लगभग आपके 30 या 35 या 40 मिनट लगते हैं जब आप 20 दिन, आपके 25 दिन जब इस तरह रेगुलर हो जाएंगे आप, तो लगभग मैं बता रहा हूँ एक्सपीरियंस से 40 मिनट बहुत ही स्लो स्लो दौड़ेंगे तो 30 या 40 मिनट के बीच में आपका लगेगा। अब देखिए, अब आप अकेले बहुत ही दौड़ लिए, अब आप ग्रुप में थोड़ा तैयारी कीजिए, यानी कि 3-4 लड़के जो आपकी तरह हैं, जो पहले से रनिंग कर रहे हैं, अब उनका साथ लीजिए और उनके साथ टिकने की कोशिश कीजिए। उनके साथ 5 किलोमीटर 25 मिनट में, 28 मिनट में या आप 24 मिनट में मारने की कोशिश कीजिए, आप ज़रूर सफल होंगे। अब आप एकदम रनर हो गए हैं, ऐसे ही आप दौड़िए। और एक मैं इंपॉर्टेंट बात सबसे मैं बता दूं, मेरी बातें सुनने से कुछ नहीं होगा, आपको जो मैदान है वहाँ पे आपको उतरना पड़ेगा। क्योंकि देखिए, आप अभी आप देख लेंगे पूरी वीडियो, फिर आप किसी और की वीडियो देखेंगे, कुछ और वो बताएगा, और दौड़ने आप नहीं जाएंगे, वीडियो देखने से कुछ नहीं होगा। जो भी मैंने आपको बताया एकदम रियल है।
मैंने खुद 25 मिनट में पार किया है 5 किलोमीटर, तो मैं इस एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ आपको 30 दिन लगभग लगता है, एक महीना लगता है रनिंग करने में। और मैं अपना बता दूं 500 या 600 मीटर में मैं एकदम थक जाता था, मतलब तेज़ जब मैं दौड़ता था। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कांस्टेबल, एसआई और आपके जो रेलवे ग्रुप डी वाले हैं 1 किलोमीटर जिसमें दौड़ना है तो उसमें तो आसानी से आप निकाल लेंगे। और जो लोग 1600 मीटर की तैयारी करते हैं उनके लिए मैं बता दूं, उनके लिए तो एक ही जोर ज़बरदस्त एकदम लगाना रहता है। पहली राउंड जो होती है वो थोड़ा तेज़ लगाना रहता है, आगे निकलना होता है, और दूसरे राउंड में थोड़ा धीरे, तीसरे राउंड में धीरे, और चौथे राउंड में एकदम सबको काटना रहता है, ठीक है। तो 1600 मीटर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ 5 किलोमीटर की। तो 5 किलोमीटर की दौड़ जो है बहुत ही स्लोली स्लोली आपको लगाना होगा, क्योंकि आपको 5 किलोमीटर जाना है। लेकिन इससे पहले आपकी तैयारी होनी चाहिए। स्टार्टिंग में मैंने जैसे आपको बताया 5 दिन आपको शॉर्ट लगाने हैं, 200 मीटर के हो सकते हैं, 300 मीटर के हो सकते हैं, 100 मीटर के हो सकते हैं। तेज़ तेज़ जब आप दौड़ेंगे बहुत ही स्वेट होगा, बहुत ही गर्मी होगी। पानी भी जब आप देखिए जब भी दौड़ने जाएँ तो आप यहाँ से पानी 15 मिनट पहले पिएँ या दौड़ने के बाद 15 मिनट बाद पानी पिएँ। पानी सिप सिप करके पिएँ, झटके से पानी कभी भी दौड़ते समय ना पीजिएगा, नहीं तो बहुत ही घातक हो सकता है। बहुत सारे लोग का पेट पकड़ लेता है, सीना पकड़ लेता है। तो ये सब चीज़ें गलतियाँ मत कीजिएगा कि दौड़ रहे हैं तो पानी तुरंत घटाक से पी लें, तो ये सब चीज़ें कभी मत कीजिएगा। और मेरी एक बात याद रखिएगा, जब आप दौड़ने जाएंगे या जब भी आपको कोई भी मान लीजिए गाइड करता है, कोई भी चीज़ कोई बताता है, तो तब तक वो आपके साथ है जब तक आप दौड़ रहे हैं। जब आप उस मैदान में होंगे जहां आपको दौड़ना है, वहां पे ना मम्मी होंगे, ना पापा होंगे, ना भाई होगा, ना दोस्त होगा, ना गुरु होगा, ना गाइडर होगा, कोई नहीं होगा, सिर्फ आप होंगे और आपकी तैयारी होगी। वही बताएगी कि आप कितने पानी में हैं और कितने दमखम से आप दौड़े हैं। आपकी मेहनत का निचोड़ वही होगा, इसीलिए आप पहले से तैयार रहेंगे। पहले से आप अगर आप दौड़ेंगे, जोर लगा देंगे आप पहले ही, जब आप 5 किलोमीटर ऐसे ही आसानी में कम से कम मिनट में मारने की कोशिश कीजिएगा। एक महीने बाद की मैं बात कर रहा हूँ, स्टार्टिंग में ही दौड़ना शुरू मत कर दीजिएगा, नहीं तो आप गैप मारने लगेंगे, किसी को बुखार आने लगेगा, किसी को क्या होने लगेगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ साथ उस टाइम कोई नहीं रहेगा, सिर्फ आप रहेंगे। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा, तो वीडियो को लाइक जरूर से जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कुछ भी आपके डाउट है, कुछ भी आपको पूछना हो, कुछ भी आपके डाउट हो, आप नीचे कमेंट जरूर से जरूर कर दीजिएगा, मैं पूरा प्रयास करूंगा आपको रिप्लाई देने की। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।